हेलो एवरीवन, ये लेक्चर 15 है सॉल्यूशंस का, क्लास ट्वेल्थ का, elevation in boiling point. I am Arun Raina, PhD NET JRF। तो फर्स्ट हम डिस्कस करेंगे लास्ट टाइम का टेस्ट, टेस्ट नंबर 0.9, ठीक है, 09। A sugar syrup of weight 214.2 gram contains 34.2 gram of sugar. Calculate mole fraction and molality of sugar syrup. ठीक है, शुगर सिरप है, पूरा शुगर सिरप है 21.4, 214.2 ग्राम, ये आ गया weight of solution, weight of solution. और 34.2 शुगर है, ये आ गया मास ऑफ शुगर सल्यूट है जो। और आपको क्या निकालनी है, मोल फ्रैक्शन। मोल फ्रैक्शन तो शुगर सिरप में सॉल्वेंट क्या होगा, वाटर होगा। वाटर का मास दोनों को माइनस करके आ जाएगा 180, तो मास ऑफ वाटर मिल गया। मोल फ्रैक्शन के लिए आप लगा लो नंबर ऑफ मोल्स दोनों के निकाल दो। मोलैलिटी के लिए ऊपर number of moles of solute, नीचे वेट ऑफ सॉल्वेंट, और ये करके आपका आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट है why is molality और मोल फ्रैक्शन प्रेफर्ड। अब आपको पता चल गया क्योंकि ये वेरी नहीं करते हैं टेम्परेचर के साथ, इसलिए ये प्रेफर की जाती है। Next 1 K G of sea water contain six point six M G of dissolved oxygen. यहाँ पे आ गया mass of, mass of oxygen आ गया 6 मिलीग्राम, सिक्स इंटू टेन की पावर माइनस थ्री ग्राम, और नीचे आ गया 1 K G, 1 K G means ten raise power three gram into P P M में है, इंटू आ जाएगा टेन की पावर सिक्स। इसको सॉल्व करोगे तो निकल जाएगी, आंसर आएगा 6.0। ये पहले भी हमने डिस्कस किया हुआ है। Next question, increasing the temperature of aqueous solution will cause. Molality पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ता टेम्परेचर का, मोल फ्रैक्शन पे नहीं पड़ता, परसेंटेज बाय वेट पे नहीं पड़ता, मोलैरिटी डिक्रीज हो जाती है। Define hydration energy. Hydration energy क्या होती है, जब आप किसी भी आयनिक कंपाउंड को डिसॉल्व करते हो, जैसे एन ए सी एल को डिसॉल्व किया, एन ए पॉजिटिव और सी एल नेगेटिव, और ये सराउंड हो जाता है कम्प्लीटली वाटर से। वाटर जहाँ कोई भी जो भी सॉल्वेंट होगा, हाइड्रेशन है तो वाटर होगा। सॉल्वेशन एनर्जी पूछेगा, सेम डेफिनेशन आपने लिखना है इन ए सॉल्वेंट, सराउंड हो जाएगा। जब ये सराउंड हो जाएगा, एन ए पॉजिटिव ओ के नेगेटिव को अट्रैक्ट करेगा। अट्रैक्ट, दो चीज़ें अट्रैक्ट करती हैं तो एनर्जी क्या होती है, दो चीज़ें अट्रैक्ट कर रही हैं तो एनर्जी क्या होगी, रिलीज होगी। जो एनर्जी रिलीज होती है उसको कहते हैं हाइड्रेशन एंथैल्पी। इसी तरह सी एल नेगेटिव है तो इसका वाटर का कौन सा पार्ट एच पॉजिटिव होता है, वो अट्रैक्ट करेगा, तो जिससे एनर्जी रिलीज होती है। तो आपको ये पता होना चाहिए कि एनर्जी जितनी ज़्यादा रिलीज हो उतना ही कंपाउंड जो होता है वो स्टेबल होता है, ठीक है। तो the amount of energy release when one mole of an ionic compound is completely hydrated is known as hydration enthalpy. इसका मतलब है डिसॉल्व होने के लिए हाइड्रेशन एंथैल्पी क्या होनी चाहिए, ज़्यादा होनी चाहिए। कोई चीज़ तभी डिसॉल्व होगी अगर उस उधर जाके उसमें जाके एनर्जी रिलीज हो रही होगी, मतलब हाइड्रेशन एंथैल्पी क्या होनी चाहिए, ज़्यादा होनी चाहिए। अब है लैटिक्स एनर्जी। लैटिक्स एनर्जी क्या होती है, जो एक आयनिक कंपाउंड जैसे NaCl को डाला आपने, Na positive Cl negative attract कर रहे होंगे, लेकिन वाटर में डालने जब डालोगे तो ये टूटेंगे भी ना, तो कितनी एनर्जी रिलीज, अ, रिक्वायर होती है तोड़ने के लिए। The amount of energy required to break one mole of an ionic compound into its ionic constituent, उसको कहते हैं लैटिक्स एनर्जी। यहाँ तोड़ने पे लगेगी एनर्जी और हाइड्रेशन एंथैल्पी में रिलीज होगी। तो लैटिक्स एनर्जी जितनी कम होगी, कम होनी चाहिए, उतना ही ज़्यादा डिसॉल्व होगा। तो इसका मतलब ये है कि what is the condition for dissolution of an ionic compound in water. तो कंडीशन यही है कि हाइड्रेशन एंथैल्पी क्या होनी चाहिए, much much larger than lattice energy. Next, oil और वाटर मिक्स नहीं करते, ऐसा क्यों? क्योंकि ऑयल है नॉन पोलर और वाटर है पोलर। नॉन पोलर और पोलर आपको पता है लाइक डिसॉल्व लाइक, तो यहाँ पे मिक्स नहीं होंगे क्योंकि एक नॉन पोलर है एक पोलर है। Oil is non polar and water is polar, and we know that like dissolve like, that is polar compound dissolve in polar solvent, whereas non-polar compounds in non-polar solvent. Define azeotropes with types and examples, ये आपके नोट्स में भी है, ठीक है, और इसको आपने पिछले लेक्चर्स में पढ़ा भी है, ये तो सिंपल है। What are colligative properties, name them, ये भी आपने पढ़ा हुआ है। Next, if N two gas is bubbled through water at 293 Kelvin, how many millimoles of N two gas would dissolve in 1 litre? Assume that N two exert a partial pressure of 0.987 bar, given that KH for N2 is 76.48 kilobar at 293 Kelvin. तो ये आंसर है। एक क्वेश्चन है 20% इथेनॉल, एक क्वेश्चन है, बच्चे पूछ रहे हैं मुझे, 20% इथेनॉल बाई वॉल्यूम सोल्यूशन है, 20% इथेनॉल बाई वॉल्यूम सोल्यूशन दिया हुआ है और इसकी डेंसिटी भी गिवन है, डेंसिटी ऑफ सोल्यूशन गिवन है 0.960 ग्राम पर सीसी, ये डेंसिटी ऑफ सोल्यूशन दी हुई है और बोला है कि इसकी मोलैरिटी निकालो और मोलैलिटी निकालो। देखो आपको तो पता है इथेनॉल का 20% इथेनॉल का सोल्यूशन है, सोल्यूशन किस में होगा, वाटर में ही होगा, फर्स्ट पॉइंट। सेकंड पॉइंट आपको पता है इथेनॉल को वाटर में डिसॉल्व करते हो तो कौन सा सोल्यूशन बनता है, नॉन आइडियल सोल्यूशन बनता है शोइंग पॉजिटिव डेविएशन। लेकिन यहाँ पे कुछ ऐसा नहीं है जिस मतलब आप इस क्वेश्चन को लिखोगे अब देखो इस क्वेश्चन को हम कर रहे हैं, twenty percent ethanol by volume का मतलब हो गया वॉल्यूम ऑफ इथेनॉल कितनी है ट्वेंटी एम एल और वॉल्यूम ऑफ सोल्यूशन कितना है हंड्रेड एम एल। क्लियर हो गया ये। आपको यहाँ पे एज्यूम करना पड़ेगा, फर्स्ट पॉइंट आपको एज्यूम करना पड़ेगा आइडियल सोल्यूशन, और कोई चारा नहीं है इस क्वेश्चन, तभी मास सॉल्वेंट का निकल सकता है ऐसे क्वेश्चन में। तो इसका मतलब अगर आइडियल है तो वॉल्यूम ऑफ सोल्यूशन जो होती है वो volume of solute plus volume of water के बराबर आएगी। क्लियर हो गया यहाँ पे। वॉल्यूम ऑफ सोल्यूशन है hundred M L, volume of ethanol है ट्वेंटी एम एल और वॉल्यूम ऑफ वाटर है एटी एम एल निकल जाएगा। तो यहाँ पे आपके पास अब क्लियर हो गया, वॉल्यूम ऑफ सोल्यूशन है hundred M L, volume of ethanol है twenty M L, volume of water है एटी एम एल। ठीक है, वॉल्यूम्स आ गई इनकी। अगर volume of water eighty M L है तो मास ऑफ वाटर भी कितना होगा एटी ग्राम, क्योंकि हम वाटर की डेंसिटी क्या लेते हैं वन, तो मास ऑफ सॉल्वेंट भी निकल गया। अब है वॉल्यूम ऑफ सोल्यूशन, ये नोट करते जाओ, वॉल्यूम ऑफ सोल्यूशन हंड्रेड एम L है, volume of ethanol twenty M L, volume of water eighty M L और वेट ऑफ वाटर कितना एटी ग्राम। ठीक है, अब क्या क्या चाहिए, अब हमें चाहिए अगर मोलैलिटी चाहिए, पहले तो वॉल्यूम ऑफ इथेनॉल का मास चाहिए हमें। तो वॉल्यूम ऑफ सोल्यूशन कितनी है हंड्रेड एम एल है, डेंसिटी ऑफ सोल्यूशन कितनी है गिवन है zero point nine six zero gram पर सीसी। तो यहाँ से मास ऑफ सोल्यूशन मिल जाएगा, मास डेंसिटी इक्वल टू किसके बराबर होती है मास अपॉन वॉल्यूम। तो मास ऑफ सोल्यूशन कितना आ जाएगा डेंसिटी इंटू वॉल्यूम, तो मल्टीप्लाई करोगे ये बन जाएगा नाइन्टी सिक्स ग्राम। अब आपके पास मास ऑफ सोल्यूशन भी है, मास ऑफ सॉल्वेंट भी है, ठीक है, तो मास ऑफ इथेनॉल निकल जाएगा। मास ऑफ इथेनॉल किसके बराबर आएगा, मास ऑफ इथेनॉल आएगा मास ऑफ सोल्यूशन जो है ninety six gram minus mass of solution minus mass of water eighty gram. यहाँ से आपको सिक्सटीन ग्राम मिल गया mass of ethanol. Mass of ethanol मिल गया, number of moles of ethanol मिल जाएंगे। वॉल्यूम ऑफ सोल्यूशन आपको पता है हंड्रेड एम एल, दोनों को डिवाइड किया इंटू थाउजेंड, तो आपको मोलैरिटी मिल जाएगी। नेक्स्ट नॉर्मेलिटी, अगर आपको मोलैलिटी निकालनी है तो मोलैलिटी के लिए formula number of moles upon mass of solvent आ जाएगा।
तो मास नंबर ऑफ मोल्स भी पता है, मास ऑफ सॉल्वेंट 80 ग्राम है इंटू थाउजेंड, वो दोनों निकल जाएँगे। क्लियर? तो ये बहुत सारे may be sixth seventh seventh lecture का क्वेश्चन है ये, ठीक है। तो सेवन्थ लेक्चर का सेकंड क्वेश्चन है, तो ये मैंने आपको करवा दिया, ठीक है। नेक्स्ट हमारा ये टेस्ट कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट हम पढ़ेंगे elevation in boiling point. Next topic है एलिवेशन इन Boiling Point. तो सबसे पहले समझना हमारे लिए ज़रूरी है Boiling Point क्या होता है। देखो Boiling Point ऐसे सिंपल सेंस में हम बोलें तो एक ऐसा टेम्परेचर होता है जहाँ पे लिक्विड क्या बन जाता है, गैस बन जाता है। लिक्विड क्या बन जाता है, गैस बन जाता है, ठीक है ना, क्लियर। तो मतलब जहाँ पे जो लिक्विड है, एक ऐसा टेम्परेचर जहाँ पे लिक्विड का जो वेपर प्रेशर होता है वो बराबर हो जाता है एटमॉस्फेरिक प्रेशर के, मतलब उन उसके वेपर्स का प्रेशर एटमॉस्फेयर के बराबर होता है और वो उड़ते जाते हैं। क्लियर? तो क्या होता है, फर्स्ट पॉइंट आ जाता है, Boiling Point होता है temperature at which vapour pressure of liquid is equal to atmospheric pressure. एक ऐसा टेम्परेचर जहाँ पे, वो नहीं बताना है कि एक ऐसा टेम्परेचर जहाँ पे लिक्विड में से गैस कन्वर्ट होता है, वो कुछ नहीं। एक ऐसा टेम्परेचर जहाँ पे वेपर प्रेशर लिक्विड का बराबर होता है एटमॉस्फेयर के प्रेशर के। अब नॉर्मल केस में एटमॉस्फेयर का प्रेशर होता है वन एटमॉस्फेयर, जब one point zero one three two five into ten की पावर फाइव पास्कल, इसको बोलेंगे नॉर्मल Boiling Point. तो क्या होता है, एक ऐसा टेम्परेचर जहाँ पे वेपर प्रेशर लिक्विड का, मतलब लिक्विड का भी वेपर प्रेशर एटमॉस्फेयर के बराबर होता है, तभी वो सारा उड़ना स्टार्ट कर देता है। नॉर्मल केस में जो टेम्परेचर वेपर प्रेशर होता है वो वन एटमॉस्फेयर होता है, और ऐसे टेम्परेचर को बोलेंगे normal Boiling Point. Next topic आ जाता है एलिवेशन इन Boiling Point. तो देखो, अगर हम एक प्योर लिक्विड लेते हैं, इसका वेपर प्रेशर है पी नॉट ए और इसका Boiling Point है टी not be. अब इसमें हमने ऐड किया नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट, तो वेपर प्रेशर क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, पी ए हो जाएगा। मतलब कम उड़ रहा है तो हमें ज़्यादा उड़ाना है, तभी तो वो बॉयल करेगा। तो ज़्यादा उड़ाने के लिए क्या करना पड़ेगा, हीट ज़्यादा करना पड़ेगा, मतलब Boiling Point क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। तो कंसीडर करेंगे एक प्योर लिक्विड जिसका वेपर प्रेशर है पी नॉट ए और Boiling Point है टी not be. जब इसमें हम नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट डालेंगे, इसका वेपर प्रेशर क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। पी ए लेस देन होता है पी नॉट ए से। वेपर प्रेशर कम हो गया तो आपको क्या करना पड़ेगा, ज़्यादा हीट करना पड़ेगा ताकि वो बॉयल हो सके। इसका मतलब टी बी जो होगा वो ग्रेटर देन आ जाएगा किससे, टी not be से। तो कंसीडर करते हैं एक प्योर लिक्विड जिसका वेपर प्रेशर है पी नॉट ए और Boiling Point है टी not be. जब इसमें now add a non volatile solute to it, अब हम इसमें ऐड कर रहे हैं नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट, इसका वेपर प्रेशर रिड्यूस हो जाएगा और रिड्यूस हो जाएगा P A and hence has to be heated to a higher temperature T B to boil. ठीक है, समझ आ गई। वेपर प्रेशर कम हो गया, इसका मतलब ज़्यादा हीट करना पड़ेगा आपको उसको उड़ाने के लिए, वेपर बनाने के लिए, तो मतलब हायर टेम्परेचर तो आ गया बॉयल का। तो पहले टेम्परेचर था Boiling Point T naught B, अब हो गया टी बी, टी बी ज़्यादा है, तो ये जो T B minus T naught B है इसी को कहते हैं कितना बढ़ गया एलिवेशन इन Boiling Point. मान लो पहले हंड्रेड था, जैसे हम वाटर का ले लेते हैं, हमने उसमें नॉन वोलेटाइल सल्यूट डाला तो कितना हो गया, वन हंड्रेड वन हो गया, तो एलिवेशन इन कितना बढ़ा, एक डिग्री सेल्सियस, वो डिफरेंस आ जाएगा। Then the term delta T B equal to T B minus T naught B is known as elevation in Boiling Point. अब ये ग्राफ है, ग्राफ डिस्कस करते हैं हम एलिवेशन इन Boiling Point का। यहाँ पे आ गया वेपर प्रेशर और यहाँ पे आ गया टेम्परेचर। ये जो ये है एटमॉस्फेयर प्रेशर, कोई भी लिक्विड है उसको ये अचीव करना है, ठीक है। तो पहले हम ले लेते हैं लिक्विड, ये ले लिया हमने प्योर सॉल्वेंट। तो इसको हीट करते जाएँगे, जैसे जैसे हीट कर रहे हैं टेम्परेचर बढ़ रहा है, वैसे वैसे उड़ने की पावर भी बढ़ेगी। और इस टेम्परेचर पे जाके, इस टेम्परेचर पे जाके ये क्या हो जाएगा, बॉयल हो जाएगा। यही तो है, वेपर प्रेशर किसके बराबर हो गया, एटमॉस्फेरिक प्रेशर के। इस टेम्परेचर को कहते हैं टी not be. अब इसमें हमने क्या ऐड किया, नॉन वोलेटाइल सल्यूट डाला। तो नॉन वोलेटाइल सल्यूट डालने पे क्या हो जाएगा, वेपर प्रेशर कम हो जाएगा। ये सॉल्वेंट का ग्राफ था। अब हम पहली लाइन सॉल्वेंट की है, अब हमने नॉन वोलेटाइल सल्यूट डाला, वेपर प्रेशर कम हो गया, कम हो गया। इसको भी हीट कर रहे हैं, जैसे जैसे हीट करेंगे क्या होगा, वैसे वैसे टेम्परेचर बढ़ेगा और एक स्टेज आ जाएगी, ये भी किसको टच कर देगा, यहाँ पे टच कर देगा। यहाँ पे जो होगा वो होगा इसका Boiling Point, इसको बोलेंगे टी बी। ये किसका ग्राफ बनाया हमने, सोल्यूशन का। तो इन दोनों का difference T B minus T naught B, इसको कहते हैं एलिवेशन इन Boiling Point. तो यही है ग्राफ। यहाँ पे वेपर प्रेशर टेम्परेचर, ये लाइन रखी है हमने एटमॉस्फेरिक प्रेशर की, इस लाइन पे आपने लिखना है सॉल्वेंट और इस लाइन पे लिखना है सोल्यूशन। सॉल्वेंट जब इस लाइन को टच करेगा, हीट करते जाओगे टेम्परेचर, उसको लिखना है, इधर लिखा है टी not be, दिख रहा नहीं होगा, टी not be. और जब ये सोल्यूशन वाले को करोगे इसको बोलेंगे टी बी। तो इन दोनों का difference T B minus T naught B, इसको लिखा है डेल्टा टी बी। ये था इसकी ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन। नेक्स्ट आ जाता है एक्सप्रेशन निकालना है हमने किसका, Elevation in Boiling Point का। आपको पता है जैसे जैसे नॉन वोलाटाइल सल्यूट डालते हैं वैसे वैसे जैसे जैसे नॉन वोलाटाइल सल्यूट डालते हैं वेपर प्रेशर क्या होते जाता है, कम होते जाता है। इसका मतलब जैसे जैसे मोल फ्रैक्शन सल्यूट की बढ़ाते हो नॉन वोलाटाइल सल्यूट की, वैसे वैसे वेपर प्रेशर क्या होते जाता है, कम। इसका मतलब delta P proportional to chi B. और जैसे जैसे वेपर प्रेशर कम होता है वैसे वैसे एली Boiling Point क्या होता है, बढ़ता है। इसका मतलब delta T B is proportional to delta P. जैसे जैसे वेपर प्रेशर कम हो, जैसे जैसे आप नॉन वोलेटाइल सल्यूट डालोगे, मतलब मोल फ्रैक्शन बढ़ाओगे उसकी, वैसे वैसे वेपर प्रेशर कम होते जाएगा। और जैसे जैसे वेपर प्रेशर कम होगा वैसे वैसे Boiling Point क्या होते जाएगा, बढ़ते जाएगा, मतलब एलिवेशन इन बॉइलिंग। इसका मतलब आ जाता है, दोनों को इक्वेशन से आ जाएगा delta T B is proportional to chi B, delta T B is proportional to chi B. तो यही लिखा है, we know that lowering in vapour pressure is directly proportional to mole fraction of solute, that is delta P is proportional to chi B, and also elevation in Boiling Point is directly proportional to lowering in vapour pressure, मतलब delta T B proportional to delta P. दोनों में से क्या आ जाएगा, delta T B proportional to chi B, delta T B proportional to chi B, delta T B equal to K chi B. Chi B का फार्मूला बताओ, काई बी किसके बराबर होता है, number of moles of solute upon total number of moles, N A plus N B. तो where if N B is the number of moles of solute dissolve in N A moles of solvent, then chi B किसके बराबर आ जाएगा, N B upon N A plus N B. लेकिन आपको पता है राउल्ट्स लॉ अप्लाई होता है सिर्फ डाइल्यूट सोल्यूशन के लिए। डाइल्यूट सोल्यूशन का मतलब है N B is much less than N A, ठीक है। तो N A plus N B की जगह आप क्या लिख सकते हो, सिर्फ एन ए। तो यह आ जाएगा delta T B equal to K N B upon N A plus N B. As the solution is dilute, N B much less than N A, इसका मतलब N A plus N B is approximately equal to N A. तो आ जाएगा के delta T B equal to किसके बराबर, K N B upon N A. N A क्या है, number of moles of solvent. तो एन ए की जगह number of moles of solvent हम बोल सकते हैं, ये किसके बराबर होगा, mass of solvent upon molar mass of solvent. तो ये भर देते हैं। If W A is the weight of solvent having molar mass M A, then N A equal to W A upon M A. तो भरो W A upon M A, W A नीचे रहेगा, एम ए ऊपर चले जाएगा। एम ए क्या हुआ, मोलर मास ऑफ सॉल्वेंट, वो कांस्टेंट होता है, अगर वाटर होगा 18 होगा, कोई और होगा उसके अकॉर्डिंग होगा, अल्कोहल होगा 46 होगा, एम ए तो कांस्टेंट होता है। तो delta T B equal to K N A upon W A M A, तो बन जाएगा delta T B equal to, next आ जाएगा delta T B equal to K M A N A, sorry यहाँ पे ऊपर एन बी आना है, N B, K N B, K M B N B upon W A.
ये एन बी आ गया, ये एन बी था, पीछे भी देख सकते हो आप, पीछे इक्वेशन में देखो ये के एन बी है, ठीक है। तो ये आगे के एम ए ऊपर चले गया, N B upon W A, K into M A, K भी कांस्टेंट है, M A molar mass of solvent ये भी कांस्टेंट है, इसको लिखा K B into N B upon W A. N B क्या है? Number of moles of solute, divide में क्या है? मास ऑफ सॉल्वेंट। इसकी जगह पे क्या लिख सकते हैं? मोलालिटी। के बी है K into M A is the molal elevation or ebullioscopic constant. कहते हैं के बी को कहते हैं मोलल एलिवेशन और इबुलोस्कोपिक कांस्टेंट। और N B upon W A की जगह क्या आ जाएगा? N B upon, sorry again, N B upon W A की जगह आ जाएगा एम मोलालिटी ऑफ सोल्यूशन। तो डेल्टा टी बी आ जाएगा के बी एम। तो ये इक्वेशन याद रखनी है, ये इसका एक्सप्रेशन बन गया। इसका मतलब है elevation in boiling point is equal to K B M, K B M, ठीक है। के बी क्या है? कांस्टेंट, इसलिए हम ये भी कह सकते हैं कि डेल्टा टी बी जो है वो प्रोपोर्शनल है किसके? एम के, मोलालिटी ऑफ सोल्यूशन के। ये इसका एक्सप्रेशन। नेक्स्ट हम डेफिनेशन करते हैं इबुलोस्कोपिक कांस्टेंट की। तो आपको पता है एलिवेशन इन Boiling Point जो होता है, elevation in boiling point delta T B, वो प्रोपोर्शनल होता है एम के। इसका मतलब delta T B equal to किसके बराबर होता है? के बी एम के। एम किसके बराबर, के बी किसके बराबर आ जाएगा? के बी आ जाएगा delta T B upon M. तो कैसे डिफाइन करोगे delta T B upon M? Delta T B है एलिवेशन इन Boiling Point, और नीचे हम मैंने आपको बताया इस डिवाइड को पर यूनिट बोल देना, पर यूनिट मोलल सोल्यूशन। तो कैसे आ जाएगा? Elevation in boiling point of a liquid is directly proportional to molality of its solution. मतलब delta T B is proportional to M, delta T B equal to K B M, where K B है मोलल एलिवेशन और इबुलोस्कोपिक कांस्टेंट। तो के बी किसके बराबर आ जाएगा? के बी आ जाएगा delta T B upon M. इस के बी को डिफाइन करो, hence molal elevation constant और ebullioscopic constant may be defined as the elevation in boiling point, इसको per unit molal solution. Hence, ebullioscopic constant of a liquid may be defined as the elevation in boiling point of its one molal solution. Unit बताने हो, डेल्टा टी बी का आ जाएगा केल्विन, मोलालिटी का मोलल इनवर्स। आपको पता है मोल, मोलालिटी को हम मोल पर केजी भी लिखते हैं, केल्विन मोल पर केजी का इनवर्स, तो क्या बन जाएगा? केल्विन केजी मोल इनवर्स। और ये याद रखनी है एटलीस्ट वाटर के लिए, वाटर के लिए के बी की वैल्यू होती है 0.52 केल्विन मोलल इनवर्स। क्लियर? तो ये था एलिवेशन इन Boiling Point का एक्सप्रेशन। एक्सप्रेशन क्या है? Delta T B equal to K B M.
और डेफिनेशन इबुलोस्कोपिक कांस्टेंट की। नेक्स्ट टॉपिक होगा prove that it is a colligative property. आपको पता है इसमें हमें प्रूव करना है delta T B proportional to N B है। तो सिंपल है, elevation, we know that elevation in boiling point of a liquid is directly proportional to molality of solution, मतलब delta T B proportional to M, delta T B proportional to M, बाद में लगा देंगे एम की जगह के बी एम, एम की डेफिनेशन भरेंगे number of moles of solute upon mass of solvent into thousand. अब मास ऑफ सॉल्वेंट और के बी कांस्टेंट, क्योंकि सॉल्वेंट हमने लिया उसमें सल्यूट डाल रहे हैं, तो प्रोपोर्शनल आ जाएगा delta T B proportional to N B. Delta T B proportional to M कर लिया। हमें इसमें प्रूव क्या करना है कि ये कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी है, मतलब elevation in Boiling Point directly proportional है number of moles of solute के। Proportional to M, K B M लगा दिया, के बी मोलल एलिवेशन और इबुलोस्कोपिक कांस्टेंट है, मोलालिटी की डेफिनेशन लगाई, N B number of moles of solute है dissolve in W A gram of solvent, तो एम आ जाएगा N B upon W A into thousand. Delta D B बन जाएगा K B, K B into N B divided by W A, और ये मल्टीप्लाई में आगे है इंटू थाउजेंड। तो इसमें क्या क्या कांस्टेंट है, K B constant, mass of solvent constant, into thousand constant, तो delta T B proportional to N B, delta T B proportional to N B, hence it is a colligative property. Next इसमें लास्ट पार्ट रहता है determination of molar mass of solute. तो इसमें क्या है, सिंपल है, delta T B equal to determination of molar mass of solute, मतलब आपको एम बी निकालना है। Delta T B equal to K B M है, के बी आगे आ जाएगा एन बी, डिवाइड में आएगा W A into thousand. N B की वैल्यू भरोगे W B upon M B, और इसमें से एम बी को लेफ्ट साइड ले जाओगे, डेल्टा टी बी को राइट साइड ले आओगे। तो if W B be the weight of solute having molar mass M B, then N B equal to W B upon M B. Using in first delta T B equal to K B into W B upon M B into W A आ जाएगा। यहाँ से एम बी को लेफ्ट साइड ले गए, K B into one upon delta T B, और यहाँ से क्लियरली दिख रहा है आपको molar mass of solute is inversely proportional to elevation in Boiling Point. ये याद रखो, याद रखना है आपको कि मोलर मास जो सल्यूट का होता है ना, वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनली आ रहा है अभी तक कोई भी कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी। पिछले में आपने पढ़ा था molar mass of solute is inversely proportional to relative lowering in vapour pressure, और यहाँ पे पढ़ लिया आपने molar mass of solute is inversely proportional to elevation in Boiling Point. तो ये था elevation in Boiling Point. Elevation in Boiling Point में आपने क्या पढ़ा, हमने पढ़ा पहले Boiling Point क्या होता है। एक ऐसा टेम्परेचर जहाँ पे लिक्विड का वेपर प्रेशर भी किसके बराबर हो जाता है, एटमॉस्फेयर के, मतलब लिक्विड भी एटमॉस्फेरिक गैस की तरह बन जाता है। सेकंड हमने पढ़ा कि एलिवेशन इन Boiling Point क्या होता है। जैसे हम एक प्योर सॉल्वेंट लेते हैं, उसका vapour pressure P naught A, Boiling Point T naught B. जब उसमें हम नॉन वोलेटाइल सल्यूट डालते हैं तो उसका वेपर प्रेशर क्या हो जाता है, कम हो जाता है, और Boiling Point क्या हो जाता है, कम हो जाता है। अब हमें ज़्यादा हीट करना पड़ता है उसको बॉयल करने के लिए, इसका मतलब Boiling Point क्या हो जाता है, बढ़ जाता है। पहले टी not be था, बाद में T B, T B minus T naught B जो है उसको कहते हैं एलिवेशन इन Boiling Point. फिर हमने बोला कि लोअरिंग, फिर हमने इसका एक्सप्रेशन निकाला जो था delta T B is proportional to M, delta T B equal to K B M. K B की डेफिनेशन बतानी हो तो वो delta T B upon M से आई। फिर मोलर मास निकालना, एम की वैल्यू भरी N B upon W A into thousand, N B की जगह पे हमने बढ़ा W B upon M B, ठीक है, और एम बी को लेफ्ट साइड ले गए और वहाँ से हमने देखा कि मोलर मास ऑफ सल्यूट जो होता है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है एलिवेशन इन Boiling Point के, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है Henry's constant for oxygen dissolve in water, K H, ये आ गया four point three four into ten की power four atmosphere A T M. At if the partial pressure of oxygen, P भी दिया है zero point two, calculate the concentration in moles per litre. Concentration निकालनी है, मोलैरिटी निकालनी है, तो आपको पता है P equal to K H क्या होता है, काई ऑफ ओ टू का निकल जाएगा। यहाँ से मोल फ्रैक्शन निकल जाएगी, मोल फ्रैक्शन से काई ऑफ ओ टू करोगे। और एक बात याद रखनी है, ये जो भी गैसेस वाले हेनरीज लॉ वाले क्वेश्चंस हैं ना, ये डाइल्यूट सॉल्यूशंस होते हैं। डाइल्यूट सॉल्यूशंस का मतलब होता है कि इसमें सल्यूट बहुत कम होता है। अगर सल्यूट कम है, मतलब जैसे अगर सॉल्वेंट है सौ ग्राम, अगर वाटर है, ठीक है, सॉल्वेंट है वाटर सौ ग्राम वो है सॉल्वेंट प्रेजेंट है, सल्यूट उसमें एक एम जी, दस एम जी, बीस एम जी, पचास एम जी होगा, तो दोनों को मिला के सोल्यूशन कितना आएगा, वो भी सौ ही आएगा ऑलमोस्ट। मतलब यहाँ पे मास ऑफ सॉल्वेंट पता हो तो कोई मास ऑफ सोल्यूशन भी वही होगा, अगर वॉल्यूम ऑफ सॉल्वेंट पता होगी वॉल्यूम ऑफ सोल्यूशन भी वही होगी, क्योंकि सल्यूट बहुत कम होगा, ठीक है। तो यहाँ से हम निकाल देते हैं पहले according to Henry's law P of O two K H chi O two, इस इधर से पी ओ टू भी पता है आपको, के एच भी पता है, काई ओ टू निकाल दिया हमने। अब मोलैरिटी के लिए हम करते हैं number of moles of solute निकालते हैं और नीचे वॉल्यूम ऑफ सोल्यूशन।
Chi of O two equal to number of moles of oxygen upon number of moles of oxygen plus number of moles of water आ जाएगा। अब ऑक्सीजन बहुत कम है डिनोमिनेटर में, ठीक है, तो इसलिए number of moles of oxygen upon number of moles of water कर लेते हैं। For one litre of water, एक लीटर वाटर ले लेते हैं, नंबर ऑफ मोल्स कितने आ जाएँगे, thousand upon eighteen, mass litre का थाउ-, वन लीटर है तो ग्राम में वन के जी आ जाएगा और वन थाउजेंड ग्राम आ जाएगा, फिफ्टी फाइव। ये मिल गया N of O two, chi of O two भी पता है, एन ऑफ ओ टू भी पता है, तो N, N of H two O भी पता है, तो एन ऑफ ओ टू निकल जाएगा। N of O two upon fifty five point five equal to four point six into ten की power minus four. N of O two कितना आ जाएगा, four point six into ten की power minus four into fifty five point five. इसको सॉल्व किया, इसको सॉल्व किया तो नंबर ऑफ मोल्स ऑफ ये आ जाएँगे फोर, कैलकुलेशन थोड़ी चेक कर लेना आप, ठीक है। इंटू टेन की पावर माइनस सिक्स था, यहाँ पे माइनस सिक्स था, इंटू फिफ्टी फाइव पॉइंट फाइव किया, वो पीछे जो भी है, एन ऑफ ओ टू आ गया। अब मोलैरिटी निकालनी है, क्या होती है मोलैरिटी, नंबर ऑफ मोल्स बरे टू पॉइंट फाइव फाइव। कितना लीटर लिया था, वन लीटर ले लिया था, तो यही आ जाएँगे मोल पर लीटर मोलैरिटी। तो ये था, अगर हमें क्या गिवन था, पी एच पी गिवन था, पार्शियल प्रेशर गिवन था, के एच गिवन था, वहाँ से हमने काई निकाला। काई किसके बराबर रखा हमने, number of moles of that upon number of moles of that plus water. वो तो बहुत डाइल्यूट होगा, वो डिलीट कर लिया। Number of moles of water, water के लिए हमने सोल्यूशन वन लीटर लिया, अब सल्यूट तो डाइल्यूट ही है, तो नंबर वहाँ से ही हमने मास ऑफ वाटर भी निकाल दिया, वो फिफ्टी फाइव पॉइंट फाइव, उससे डिवाइड किया, वहाँ से नंबर ऑफ मोल्स निकल के वन लीटर लिया था, तो मोलैरिटी आ गई। क्लियर। तो नेक्स्ट आगे वाला टेस्ट रहेगा आपका test number ten, why is alcohol soluble in water. Suggest करना है most important type of interaction in following. N hexane और एन ऑक्टेन में कौन सी टाइप की फोर्स होगी। हेक्सेन क्या है, हाइड्रोकार्बन है, अल्केन है। जो भी हाइड्रोकार्बन होते हैं ना, कार्बन और हाइड्रोजन के कंपाउंड, वो नॉन पोलर ही होते हैं। तो एन हेक्सेन जो होगा, अल्केन है, अल्केन नॉन पोलर होता है। एन ऑक्टेन ये भी अल्केन है, दोनों अल्केन है, दोनों नॉन पोलर होंगे। अगर दोनों ही नॉन पोलर हैं तो फोर्स होगी London force. I two, I two, I two क्या है, ये नॉन पोलर है। जो भी जिसमें सारे एटम सेम हो, कोई पूछे H two, N two, O two, ये सारे क्या होते हैं, नॉन पोलर, ये non polar. C C L four क्या है, सी सी एल फोर, अब है next question, C C L four क्या है। सी सी एल फोर जो होता है ये एक मीथेन की तरह मॉलिक्यूल है, सी एच फोर। जो भी मालिक्यूल होते हैं, ध्यान से सुनना, जो मालिक्यूल्स होते हैं इनको बोलते हैं सिमेट्रिकल मालिक्यूल। जो भी सिमेट्रिकल मालिक्यूल्स होते हैं वो भी क्या होते हैं? Non polar. Symmetrical क्या हुए? जिनमें सराउंडिंग एटम सेम हो, जैसे इसमें सी के सराउंडिंग में चारों के चार सी एल है, ये हुआ सिमेट्रिकल। प्लस दो चीजें होनी चाहिए सिमेट्रिकल, एक तो पहला कि सराउंडिंग एटम सारे क्या होने चाहिए? सेम होने चाहिए, और दूसरा कोई भी लोन पेयर नहीं होना चाहिए। आपको पता है कार्बन में कोई भी लोन पेयर नहीं होता, तो इसलिए ये सी सी एल फोर क्या हुआ? Non polar. ध्यान से सुनो, ठीक है, ध्यान से सुनना कि कोई सिमेट्रिकल मालिक्यूल कौन सा होता है जिसमें सराउंडेड एटम सेम हो और कोई भी लोन पेयर नहीं हो सेंट्रल एटम पे। इधर कार्बन पे कोई भी लोन पेयर नहीं है और सराउंडेड एटम सेम है, इसलिए ये नॉन पोलर है। तो आई टू भी नॉन पोलर, सी सी एल फोर भी नॉन पोलर। इधर भी कौन सी फोर्स? लंदन। अब एक और एग्जांपल देखते हैं, जैसे देखते हैं सी एच फोर, ये नॉन पोलर होगा polar, C central atom, surrounded atom same, और कार्बन पे आपको पता है कोई भी लोन पेयर नहीं होता, तो ये भी नॉन पोलर। नेक्स्ट देखते हैं N H three, N H three polar है नॉन पोलर है? एन के सराउंडिंग में के क्या है? एच तीन है, सेम है, लेकिन एन पे एक लोन पेयर होता है, एन पे एक लोन पेयर होता है, इसलिए ये कैसा मालिक्यूल होगा? Polar. C O two non polar होगा पोलर। सी ओ टू जो है सी के सराउंडिंग में दोनों ओ हैं, सेम एटम्स हैं, और कार्बन पे कोई भी लोन पेयर नहीं होता, ये भी क्या है? Non polar. H C L देखते हैं, इसमें कोई भी सेंट्रल एटम ले लो, एच ले लो, सी एल ले लो, यहाँ दो ही एटम्स हैं, तो ये तो पता है आपको पॉजिटिव नेगेटिव होता है, ठीक है, क्लियर। तो ये क्या होगा? पोलर होगा एच सी एल। नेक्स्ट है N A C L O four, N A C L, N A C L O four से आपको ये पता चल गया ये आयनिक है, और ये वाटर क्या है? पोलर। तो आयन और वाटर के बीच में पोलर और आयनिक कंपाउंड और पोलर के बीच में क्या, कौन सी फोर्स होती है? आयन डाइपोल फोर्स। कौन सी? आयन डाइपोल फोर्स, और ये भी बड़ी स्ट्रॉन्ग फोर्स होती है। मिथनॉल एंड एसीटोन, मिथनॉल देखते हैं, C H three O H, C H three O H, इधर देखो ओ, ओ पे दो लोन पेयर है, ओ पे दो लोन पेयर है, तो ये क्या होगा? पोलर मालिक्यूल होगा, और ओ एच है इसमें। एसीटोन क्या है? C H three C O C H three, यहाँ पे सी और ओ है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस है, ओ पे नेगेटिव होगा और सी पे पॉजिटिव। ये मिथनॉल था, ओ और एच था इसमें, इसमें कौन सी फोर्स होगी? पहले हाइड्रोजन बॉन्डिंग, पोलर है ये, और ये भी क्या है? पोलर एसीटोन, ठीक है। और इसमें पहले अकेले में, अकेले में इसमें हाइड्रोजन नहीं है कोई भी पोलर, सी और ओ है, डाइपोल डाइपोल फोर्स। लेकिन जब ये एक दूसरे के साथ मिलेंगे, इसका एच और इसका ओ मिल जाएंगे, तो क्या बन जाएगी? Hydrogen bonding. तो मिथनॉल और एसीटोन के मिलने से कौन सी फोर्स आ जाएगी? Intermolecular hydrogen bonding. Next acetonitrile, acetonitrile क्या होता है? C H three C triple bond N, सी और एन है यहाँ पे, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस, एन पे नेगेटिव, सी पे पॉजिटिव। तो ये कौन सा मॉलिक्यूल हो गया? पोलर। और इसमें हाइड्रोजन पोलर नहीं है तो इसमें डाइपोल डाइपोल फोर्स होंगी। एसीटोन अभी पढ़ा, C H three C O C H three, hydrogen है इसमें दोनों में, लेकिन वो पोलर नहीं है कि चार्ज नहीं है उनमें। इसमें भी सी और ओ है, ये भी पोलर है। तो एक पोलर दूसरे पोलर के साथ कौन सी फोर्स बनाता है? डाइपोल फोर्स बनाता है। मोलालिटी दी हुई है और मोल फ्रैक्शन पूछा है सल्यूट की। तो मोलालिटी का क्या मतलब है? One point zero zero two mole of solute, ये मिल गए number of moles of solute पर K G, one K G of solvent. तो वन के जी क्या मिल गया आपको? Mass of solvent, solvent aqueous है, मास ऑफ वाटर वन के जी है तो उसके नंबर ऑफ मोल्स आ गए वाटर के वन के जी मतलब thousand gram upon eighteen fifty five point five, दोनों के नंबर ऑफ मोल्स मिलके मोल फ्रैक्शन निकाल दोगे आप सल्यूट की। Why is ether not miscible in water? Ether क्यों नहीं मिसिबल होता वाटर में? दो बार क्वेश्चन पूछ लिया। तो ether not miscible in water, ether क्यों नहीं मिसिबल होता? क्योंकि ये ऑर्गेनिक कंपाउंड है और वो पोलर है। Why do gases always tend to be less soluble in liquid as the temperature is raised? क्यों गैसेज जो होती हैं जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ाते हैं वैसे वैसे उड़ना स्टार्ट हो जाती हैं? क्योंकि सॉल्युबिलिटी ऑफ गैस क्या होती है? एक्सोथर्मिक होती है। इसलिए ये आपने पढ़ा है solubility of gas in a liquid में, जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ाओगे वैसे वैसे गैस की सॉल्युबिलिटी क्या होती जाएगी? कम होती जाएगी। Because its solubility is, because इसकी सॉल्युबिलिटी क्या है? Exothermic. Why are aquatic species more comfortable in cold water in comparison to warm water? Same question है ये, आपको पता है as the, as the temperature, first point है कि aquatic species comfortable cold water में क्यों रहती हैं? Because aquatic species are comfortable in water because of dissolved oxygen, dissolved oxygen रहती। जैसे जैसे आप टेम्परेचर बढ़ाओगे तो ऑक्सीजन क्या करना स्टार्ट हो जाएगी? Solubility of oxygen in water decrease होगी, ऑक्सीजन उड़ना शुरू हो जाएगी, ऑक्सीजन नहीं मिलेगी तो वो कंफर्टेबल नहीं है। इसीलिए हम कहते हैं fish is a cold blooded animal. क्यों? क्योंकि अगर, अ, वाटर का टेम्परेचर कम होगा, वाटर का टेम्परेचर कम होगा, पानी में ज़्यादा ऑक्सीजन होगी। Because as the temperature increases, जैसे जैसे टेम्परेचर इंक्रीज करोगे more and more oxygen get evolve, oxygen उड़ना स्टार्ट हो जाएगी, जिससे सॉल्युबिलिटी क्या होगी, जिससे, अ, एक्वेटिक स्पीशीज कंफर्टेबल नहीं फील करेंगे। Next question, what is the significance of Henry's law constant? इस हेनरीज लॉ कांस्टेंट से what is the significance? जितनी ज़्यादा, पहले इसमें आपने डेफिनेशन बता देनी है हेनरीज कांस्टेंट की, और फिर जितनी ज़्यादा हेनरीज कांस्टेंट की वैल्यू होगी उतनी ही कम सॉल्युबिलिटी होगी, पता ना आपको। तो सिग्निफिकेंस यही है कि ये it determines the solubility of gas in a liquid. जितनी ज़्यादा हेनरीज कांस्टेंट की वैल्यू होगी उतनी ही कम सॉल्युबिलिटी होगी। क्लियर?
Next question, if N two is bubbled through water at 290, how many millimoles of N2 gas, gas dissolved in 1 liter? Assume that N2 ये the mole fraction of helium, find the pressure. इस क्वेश्चन में ये क्वेश्चन आपने ऑलरेडी किया हुआ है, पिछले नोट्स में देखो उसको। और, अ, mole fraction of helium, helium की मोल फ्रैक्शन दी है, काई दी है, और प्रेशर पूछा है, P equal to K H का ही होता है, के एच भी दिया है, काई भी दिया है, बस निकालें, ठीक है। तो होप आपको लेक्चर समझ आया होगा। Thanks a lot, ठीक है, जय हिंद। और ज़्यादा से ज़्यादा इसको, अ, सब्सक्राइब करो चैनल को यार, ठीक है, और शेयर भी करो और कमेंट भी करो, ठीक है, कि मुझे कॉन्फिडेंस आए और लेक्चर्स बनाने के लिए। Thanks once again, जय हिंद।